ओके, तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मोबाइल के इंश्योरेंस के बारे में। देखो, जब भी हम एक नया फ़ोन लेते हैं तो हमारे सामने ऑप्शन आता है उस फ़ोन के इंश्योरेंस का। तो क्या हमें एक्चुअल में ज़रूरत है नए मोबाइल फ़ोन का इंश्योरेंस कराने की या फिर नहीं है? और अगर मोबाइल का इंश्योरेंस कराएँ तो कहाँ से कराएँ, किस कंपनी से कराएँ, क्या चीज़ें देख के कराएँ, ये सारी चीज़ें mobile insurance के बारे में आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल ये आता है, क्या आपको अपने फ़ोन का इंश्योरेंस कराना चाहिए या फिर नहीं? देखो, ये डिपेंड करता है आपके लाइफ स्टाइल पे, आपके रूटीन पे। वो कैसे? देखो, अगर आप किसी कॉलेज में पढ़ते हो या कहीं पे जॉब करते हो, मेट्रो में आप ट्रैवल करते हो, पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हो जैसे कि बस, ऑटो, तो ऐसे में क्या होता है, फ़ोन के खोने के और चोरी होने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं ऐसे भीड़ भाड़ वाले एरियाज़ में। अब जो चोर होते हैं, जो पॉकेट मार होते हैं, वो ऐसे चुटकियों में आपके पॉकेट से फ़ोन निकाल के ले जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। तो ऐसे में काम आता है मोबाइल का इंश्योरेंस, जो कि आपको करा लेना चाहिए। और अगर आप थोड़ा सा फ़ोन को केयरलेस तरीके से यूज़ करते हैं, उसकी केयर नहीं करते हैं, ऐसे ही बेड पे, सोफे पे, कहीं पे भी उसको फेंक देते हैं, तो उसके टूटने के यानी डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। तो आपको ऐसे में भी अपने फ़ोन का जो इंश्योरेंस प्लान है वो ले लेना चाहिए। लेकिन अगर आप इस तरह के एरियाज़ में नहीं जाते हो, आपका रूटीन ऐसा नहीं है, आप अपने फ़ोन की अच्छे से केयर करके रखते हो जैसे कि मैं रखता हूँ, तो आपको ज़्यादा नीड नहीं है mobile insurance कराने की। लेकिन मैंने फिर भी अपने फ़ोन का इंश्योरेंस कराया हुआ है, कहीं खो ना जाए, कहीं गिर के टूट ना जाए, इस डर की वजह से। ओके, अब ये तो क्लियर हो गया कि आपको mobile insurance प्लान किस कंडीशन में लेना चाहिए और किस कंडीशन में नहीं लेना चाहिए। अब सवाल आता है कि mobile insurance कहाँ कहाँ तो मिलता है और फिर आपको लेना कहाँ से चाहिए। देखो, mobile insurance online और ऑफलाइन दोनों ही जगह पे मिल जाता है। पहले बात कर लेते हैं ऑफलाइन। आपके आसपास में जो मार्केट है उसमें जो बड़े इलेक्ट्रॉनिक स्टोर होते हैं, जैसे कि क्रोमा हो गया, विजय सेल्स हो गया, रिलायंस डिजिटल हो गया, और भी कोई अच्छा इलेक्ट्रॉनिक स्टोर है, तो होता क्या है कि उन इलेक्ट्रॉनिक स्टोर में mobile insurance कंपनी वाले भी होते हैं। आप कोई फ़ोन सिलेक्ट करोगे वहाँ पे, वहाँ पे बोलोगे कि भाई मुझे इस फ़ोन का इंश्योरेंस प्लान भी चाहिए, तो वहाँ पे वो भी आपको मिल जाता है। अब बात करें ऑनलाइन, अगर आप अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से भी फ़ोन परचेज करोगे तो वहाँ पे भी आपको इंश्योरेंस प्लान मिल जाता है। फ्लिपकार्ट का अपना कंप्लीट मोबाइल प्रोटेक्शन है और अमेजोन पे भी आपको मिल जाता है। और अगर आप अपने फ़ोन में गूगल पे सर्च करोगे mobile insurance, तो वहाँ पे भी बहुत सारी वेबसाइट आ जाएंगी, बहुत सारी कंपनी जो कि mobile insurance प्लान बेचती हैं। लेकिन अब आपको लेना कहाँ से? देखो, मैंने पहले एक वीडियो बनाया था mobile insurance के बारे में, वहाँ पे बहुत सारे लोगों के आज भी सवाल आते हैं कि भाई किस कंपनी का हम एक्चुअल mobile insurance लें, मार्केट से लें, ऑनलाइन अमेजोन फ्लिपकार्ट से लें, या गूगल पे सर्च करके कौन सी वेबसाइट से या किस कंपनी से हम इंश्योरेंस प्लान लें। देखो, मैं यहाँ पे किसी एक कंपनी का तो नाम आपको नहीं लेके बताऊंगा कि इस कंपनी का आप जाके प्लान ले लो, लेकिन कुछ अच्छे कंपनीज हैं जो कि mobile insurance प्लान प्रोवाइड कराती हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ चार पांच नाम है।
इनमें से जो भी कंपनी आपको सही लगे, अगर आप मार्केट में फ़ोन लेने जा रहे हो वहाँ पे इनमें से कोई कंपनी का इंश्योरेंस आपको मिल रहा है तो वहाँ से ले सकते हो। वहाँ पे नहीं मिलता है तो फ़ोन लेके आने के बाद, चाहे फ़ोन आपने ऑफलाइन लिया हो या ऑनलाइन अमेजोन फ्लिपकार्ट से लिया हो, फ़ोन लेने के बाद गूगल पे आ जाओ, सर्च करो mobile insurance. ये जो कंपनी मैंने आपको बताई है इनमें से जो भी कंपनी आपको दिखे, देखो सारी जो कंपनी होती हैं, जितने भी मोबाइल के प्राइस होते हैं दस हज़ार का, बीस हज़ार का, तीस हज़ार का, उसके अकॉर्डिंग इंश्योरेंस की प्लान होती है। तो आपने जिस प्राइस रेंज का फ़ोन लिया है, आप ये सारी वेबसाइट चेक कर लो, कौन सी वेबसाइट बेहतर प्लान दे रही है, कौन सस्ते में दे रही है, तो उसका आप प्लान ले सकते हो। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, इंश्योरेंस प्लान लेने से पहले देखो आप किसी भी कंपनी का इंश्योरेंस प्लान लो, उसमें तीन चीज़ें होती हैं, तीन तरह के प्लान होते हैं। पहला damage protection plan. Damage protection plan में क्या होता है, अगर आपका फ़ोन गिर के टूट जाता है या आपके फ़ोन की डिस्प्ले डैमेज हो जाती है, आपके फ़ोन पे पानी गिर जाता है या किसी और लिक्विड से या किसी भी तरीके से आपका फ़ोन डैमेज हो जाता है, टूट जाता है या ख़राब हो जाता है, तो डैमेज प्रोटेक्शन प्लान में उसको कंपनी ठीक करा के देती है। दूसरा होता है थेफ्ट प्रोटेक्शन प्लान। इसमें क्या होता है, अगर आपका फ़ोन कहीं पे खो जाए या चोरी हो जाए तो जो इंश्योरेंस कंपनी है वो कंपनसेट करती है, आपके जो फ़ोन के पैसे हैं वो आपको देती है। एक होता है थर्ड वाला जो होता है कंप्लीट मोबाइल प्रोटेक्शन प्लान या ऑल कवरेज, इस तरीके के नाम से अलग-अलग वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। अब जो थर्ड वाला होता है उसमें दोनों चीज़ें कवर होती हैं, डैमेज प्रोटेक्शन प्लान भी और थेफ्ट प्रोटेक्शन प्लान भी। तो जब भी आप mobile insurance लो तो ध्यान रखो कि भाई आपको ज़रूरत किसकी है और आप ले कौन सा रहे हो। ऐसा ना हो कि आपको फ़ोन चोरी होने के डर से आपको थेफ्ट प्रोटेक्शन प्लान चाहिए था और आपने मोबाइल का डैमेज प्रोटेक्शन प्लान ले लिया, कल को आपका फ़ोन चोरी हो जाएगा, आप इंश्योरेंस कंपनी को बोलोगे तो वो क्लेम आपको नहीं देंगे क्योंकि आपका प्लान अलग था। तो ध्यान रखो जो भी प्लान आप लो उसकी पहले सारी डिटेल्स देख लो कि उसमें क्या-क्या चीज़ें कवर है, कंप्लीट वाला ले रहे हो कि कौन सा ले रहे हो। कंप्लीट प्रोटेक्शन प्लान जो होता है वो थोड़ा सा महंगा आता है। अब इंश्योरेंस लेना कैसे है वो बिल्कुल सिंपल है। फ़ोन लेने के बाद आप ऑनलाइन आ जाओगे, गूगल पे सर्च करोगे mobile insurance, सारी कंपनीज में कंपेयर कर लोगे, जो भी आपको चाहिए, कंप्लीट मोबाइल प्रोटेक्शन चाहिए या खाली डैमेज प्रोटेक्शन चाहिए या खाली थेफ्ट प्रोटेक्शन प्लान चाहिए, वो आप चूज़ कर लोगे। अगर आपको नहीं पता कैसे लेना है तो उस वेबसाइट पे उस कंपनी का हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा, उस पर फ़ोन करके आप सारी डिटेल ले सकते हो, क्या क्या कवर है क्या क्या नहीं है, और वहाँ से उनसे भी प्लान आप लोग ले सकते हो। तो ये है सारी चीज़ें mobile insurance के बारे में। होपफुली आपको जो मैंने डिटेल्स दी हैं वो अच्छे से समझ आई होंगी कि कब mobile insurance प्लान लेना चाहिए, कहाँ से लेना चाहिए, क्या चीज़ें देखनी चाहिए। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा हो तो भाई लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो भाई मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.